नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूँ। भारत और इंग्लैंड के बीच ओवल में चौथा टेस्ट मैच खेला जा रहा है और इस मुकाबले के चौथे दिन टीम इंडिया ने अपनी दूसरी पारी में ऐतिहासिक प्रदर्शन करते हुए चार सौ छियासठ रन बना दिए और इंग्लैंड पर तीन सौ सड़सठ रनों की लीड ले ली। इंग्लैंड को अब चौथा टेस्ट मैच जीतने के लिए तीन सौ अड़सठ रन बनाने होंगे। आपको बता दें, चौथे दिन की शुरुआत टीम इंडिया ने सधे हुए अंदाज में की। रविंद्र जडेजा और विराट कोहली की जोड़ी ने शुरुआती 30 मिनट तक टीम इंडिया को कोई झटका लगने नहीं दिया, लेकिन इसके बाद इंग्लैंड की टीम ने जल्दी जल्दी दो विकेट निकाल लिए। कप्तान कोहली का विकेट भी लंच से पहले ही गिर गया और टीम इंडिया गहरे संकट में नजर आ रही थी। कोहली ने छियानवे गेंदों पर चौवालीस रन बनाए थे। कोहली का विकेट तब गिरा जब टीम का स्कोर 312 रन था, लेकिन इसके बाद सातवें विकेट के लिए पंत और Shardul Thakur के बीच 100 रनों की साझेदारी हो गई और टीम इंडिया ड्राइविंग सीट पर पहुंच गई। जी हां, Shardul Thakur ने इस दौरान बहत्तर गेंदों पर 60 रनों की पारी खेली। वहीं Rishabh Pant ने 106 गेंदों पर 50 रन ठोक कर इंग्लैंड को पूरी तरीके से जैसे मैच से बाहर कर दिया। 412 के स्कोर पर Shardul Thakur का विकेट गिर जाने के बाद पंत का विकेट भी जल्द ही गिर गया, लेकिन निचले क्रम में एक बार फिर जसप्रीत बुमराह और उमेश यादव ने शानदार बल्लेबाजी की और टीम के स्कोर को 460 के पार पहुंचा दिया। बुमराह ने 38 गेंदों पर 24 रन बनाए, जिसमें चार चौके लगाए। वहीं उमेश यादव ने 23 गेंदों पर 25 रनों की पारी खेली, जिसमें एक चौका और दो छक्के ठोके। टीम इंडिया ने एक सौ अड़तालीस दशमलव दो ओवर बल्लेबाजी की और चार सौ छियासठ रन बोर्ड पर लगा दिए। आपको बता दें, इंग्लैंड की टीम को ओवल का टेस्ट मैच जीतने के लिए इतिहास रचना होगा। जी हां, ओवल के मैदान पर कभी भी इतने बड़ा स्कोर चेज नहीं हुआ है। ओवल के पिच पर सबसे बड़ा स्कोर दो सौ तिरसठ रनों का चेज हुआ था और भारत ने तो उससे भी 100 रन ज़्यादा बनाए हैं। आपको बता दें, सीरीज एक एक से बराबर है और यहां से टीम इंडिया हारती हुई तो नजर नहीं आ रही है। इंग्लैंड को ये टेस्ट मैच बचाने के लिए बेहद शानदार खेल दिखाना होगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।